HELLO STUDENTS, next हम डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर 11। क्या कह रहा है, two lines passes through the point this one, intercept each other, एक दूसरे को कट करती है किस एंगल पर, 60 डिग्री के एंगल पर, ठीक है। इफ स्लोप वन लाइन, तो गिवन कंडीशन शुरू कर रहा हूं मैं, slope of L one line one M one मान लेते हैं, जो कि हमारे पास 2 गिवन है अभी फिलहाल के लिए, and slope of line second जिसको हम एम टू मान रहे हैं, ये वैल्यू नहीं पता है हमें ना। Find the equation of other line निकालनी है अपन को। ओके, चलिए शुरुआत करते हैं। और एंगल कितना दे रखा है, 60, तो हमें पता है tan थीटा की जो वैल्यू होती है वो M one minus M two upon one plus M one M two होती है, ठीक है। अब देखो ये कितना हो जाएगा मेरे पास, tan 60 degree equals to M one की वैल्यू कितनी है हमारे पास टू माइनस एम टू की वैल्यू कितनी है पता नहीं, वन प्लस एम वन की वैल्यू कितनी है टू और इसकी वैल्यू एम टू, ठीक है। टेन सिक्सटी की वैल्यू कितनी होती है, रूट थ्री होती है, minus M two one plus two M two. अब आप ध्यान देना, ये जो रूट थ्री की वैल्यू है एक बार मैं पॉजिटिव में मान रहा हूँ रूट हटा के, और एक बार नेगेटिव में मान रहा हूँ, ठीक है। तो दो वैल्यूज आ गई। अब ये दोनों के लिए मुझे अलग अलग वैल्यू पुट करनी पड़ेगी, ठीक है। कैसे, देखो यहाँ पर एक बार तो मैं root three equals to positive ले रहा हूँ, two minus M two upon one plus two M two, cross multiply करो तो रूट थ्री वन से मल्टीप्लाई भी होगा और two root three M two से भी हो जाएगा, equals to two minus M two. M two वाली वैल्यू एक तरफ कर लो, बाकी एक तरफ कर लो। देखो ये two root three M two plus M two और ये टू माइनस रूट थ्री, अगर इसमें से एम टू कॉमन ले लूँ तो अंदर बचेगा आपके पास two root three plus one, two minus root three. नीचे भेजो, एम टू का वैल्यू कितना हो जाएगा two minus root three upon two root three plus one. अब हम चाहे तो यहाँ पे रैशनलाइज कर सकते हैं, बाकी कोई इशू नहीं, अभी हम इतना ही छोड़ रहे हैं। ये आपके लिए एक तरीके फर्स्ट इक्वेशन हो गई एम टू के लिए। अब मैं क्या कह रहा हूँ आपसे, एम टू की एक ही कंडीशन हुई है तो एम टू की एक कंडीशन और बन सकती है मेरे पास, क्या? अब मैं क्या कह रहा हूँ, again root three equals to minus two minus M two upon one plus two M two value put करता हूँ। देखो root three plus two root three M two equals to negative two और प्लस का एम टू, ठीक है, ठीक है, okay. Two root three M two minus M two और माइनस टू और माइनस रूट थ्री, ठीक है। एम टू मैं कॉमन ले लेता हूँ तो two root three minus one हो जाएगा यहाँ पर, और यहाँ पर minus two minus root three as it is. M two की वैल्यू क्या होगी, देखो माइनस आप चाहो तो कॉमन ले कट कर देना, बाकी कोई इशू नहीं है।
और अपॉन में two root three minus one. अब देखो दो वैल्यू निकल के आ गई मेरे पास एम टू की, दो केसेस निकल के आ गए, ठीक है, यानी दो स्लोप निकल के आ गए मेरे पास। अब देखना नेक्स्ट स्लाइड में केस वन बना रहा हूं मैं, केस वन, एम टू की वैल्यू, इफ एम टू की वैल्यू आपके पास क्या है, M two value two minus root three three upon two root three plus one है। उस कंडीशन में आपके पास इक्वेशन ऑफ लाइन क्या होगी, लाइन पासेस थ्रू, लाइन कहाँ से पास कर रही है, इससे पास कर रही है, तो जो इक्वेशन होगी आपके पास वो क्या होगी देखना, y माइनस, ये आप एक्स वन वाई वन मानो, y माइनस वाई वन यानी कि थ्री इक्वल्स टू स्लोप की इक्वेशन होती है एम टू, तो two minus root three upon two root three plus one और एक्स माइनस टू, ठीक है, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, y minus three two root three plus one equals to two minus root three और एक्स माइनस टू। ओपन करो, पहले y को मल्टीप्लाई करो टू रूट थ्री वाई, फिर y को मल्टीप्लाई करो प्लस का y, फिर इसको मल्टीप्लाई करो थ्री टू ज़ा सिक्स रूट थ्री, थ्री को मल्टीप्लाई करो माइनस थ्री, फिर आ, ये कितना two minus root three x minus, हाँ टू को मल्टीप्लाई करो टू एक्स, फिर टू को मल्टीप्लाई करो टू टू ज़ा फोर, फिर रूट थ्री को मल्टीप्लाई करो माइनस रूट थ्री एक्स, फिर इसको मल्टीप्लाई करो प्लस टू रूट थ्री, ठीक है। अब वाई वाली वाली एक तरफ, एक्स वाली एक तरफ, लाइक दैट। तो अगर मैं ये दोनों एक तरफ ले लेता हूँ तो इनमें से वाई कॉमन निकल जाएगा, तो ये हो जाएगा two root three plus one bracket के बाहर वाई, टू वाई, और इसको मैं उस साइड उठा, इस साइड उठा के लेके आऊंगा ना, तो ये क्या होगा देखो यहाँ पे, यहाँ पर नेगेटिव हो जाएगा, तो मैं प्लस लिख के यहाँ पर नेगेटिव का टू लेंगे हम कॉमन, और यहाँ पर ये उठ के आएगा तो पॉजिटिव का रूट थ्री निकल कर आएगा। समझ में आया क्या लिया, देखो टू एक्स को इस साइड लेके आया तो नेगेटिव टू एक्स हुआ ये, ठीक है, और माइनस रूट थ्री एक्स को इस साइड लेके आया तो पॉजिटिव रूट थ्री एक्स हुआ। ओके, इधर देखो माइनस का फोर है प्लस का टू रूट थ्री है, और इस वैल्यू को लेके आऊंगा मैं तो ये क्या हो जाएगा आपके पास प्लस का सिक्स रूट थ्री हो जाएगा, और इसको उठा के लाएंगे तो पॉजिटिव का थ्री हो जाएगा। समझ में आया, ठीक है। कितनी हो गई ये वैल्यू देखो two root three plus one y, आप इनको आगे पीछे लिख सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता उनसे ना। आ, ये हो गया आपके पास root three minus two x और माइनस सिक्स रूट थ्री और टू रूट थ्री कितना हो गया, एट रूट थ्री हो गया, और फोर और ये लेस किया तो माइनस का वन हो गया। अब मुझे बताओ इसमें क्या समझ में नहीं आया। ये आपके पास क्या है, रिक्वायर्ड इक्वेशन है, एक केस हुआ है मेरे पास अभी, है ना, रिक्वायर्ड इक्वेशन निकालनी थी एक केस। अब आता है सेकंड केस पर, केस टू, यहाँ पर मैं एम टू की वैल्यू क्या यूज चूज करूंगा देखना, minus two minus root three.
root three two root three minus one. Formula वही रहेगा आपके पास, एक्स वन वाई वन है ये, y minus y one minus two minus root three two root three minus one और एक्स माइनस एक्स वन यानी टू। क्रॉस मल्टीप्लाई करो, y minus three two root three minus one minus two minus root three x minus two, cross multiply two root three y minus y minus two three ज़ा सिक्स रूट थ्री, नेगेटिव का हो जाएगा टू थ्री प्लस थ्री, फिर माइनस टू एक्स प्लस का टू टू ज़ा फोर नेगेटिव रूट थ्री एक्स और फिर प्लस रूट थ्री। फिर वही वाई वाली वैल्यू एक तरफ करो तो ये हो जाएगा two root three minus one, या पहले वैल्यू एक तरफ ले लेता हूँ भले ही है ना, two root three y minus y इसको उठा के इधर लाओ, प्लस का टू एक्स इसको उठा के इधर लाओ, प्लस का रूट थ्री एक्स इसको देखो फोर यहाँ पर है, टू रूट थ्री यहाँ पर है, इसको लेके चलो आप प्लस सिक्स रूट थ्री और इसको लेके चलो माइनस का थ्री। अब कॉमन ले लो आप, two root three minus one y plus two plus root three x, ये वन हुआ सिक्स और ये eight root three plus one हुआ। This is your required equation. Clear है? पीछे आंसर चेक कर लेता हूँ मैं एक सेकंड। देखो यहाँ पे प्लस वन आ रहा है, माइनस वन आ रहा है, यहाँ पर भी प्लस वन आ रहा है, यहाँ पर माइनस वन आ रहा है, eight root three minus one आ रहा है, यहाँ eight root three plus one आ रहा है। समझ में आ रहा है कैसे यहाँ पर डिफ्लेक्ट है दोनों इक्वेशंस में। तो ये आपके पास कंप्लीट हुआ क्वेश्चन नंबर 11।